Hello everyone, आज हम करेंगे class 9th का chapter number 2 polynomials, जिसमें हम सीखेंगे कि algebraic identities को कैसे use करते हैं, questions करते हैं तो algebraic identities क्या है, ये कुछ formula हैं जो algebra को solve करने के लिए बने हैं यानि जिस भी expression में variables दिये हो, आप उसको कैसे solve करोगे, उसकी कुछ formula बनाए हैं, वो आपको as it is apply करने होते हैं तो questions के तुरू देखते हैं, identities कैसे आपको use करनी है, फिलहाल मैंने यहाँ पर कुछ formula की list लिखी है, वो आप एक बार देख लो और उसको note कर लो इसको as it is अभी याद करने की ज़रत नहीं है, क्योंकि यह जैसे-जैसे question जितना ज़्यादा practice करोगे, खुद ही आपको याद हो जाएंगे, इनको अलग से बैटके रटना नहीं है, तो बहुत time लग जाएगा, आपको जल्दी से याद नहीं होंगे, यह practice से खुद याद ह जाएंगे, ठीक है, तो देखते हैं कैसे solve करते हैं, हमारी first identity है x plus y और उसका whole square, तो x plus y यहाँ पे दो कोई भी term हो सकती है, कोई constant हो सकता है, कोई variable हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, x और y यानि दो numbers हैं, उनका आप square कर रहे हो, तो आप कैसे solve करोगे, इसको direct लिख सकते हो, x square plus 2x into y plus y square, यह formula बना हुआ है, इसको कैसे apply करना है, देखते हैं, मान लेते हैं, मुझे x दिया हुआ है, let's say, x plus y दिया हुआ है, आपको 6, ठीक है, तो x की जगा पे मुझे x ही दिया हुआ है, y की जगा पे 6 दिया है, और उसका square करना है, इसको solve करना है, तो कैसे solve करोगे, यह आपका x है, यह y है और उसका square, हमें पता है, यह identity है, तो क्या होता है, x square, तो x की जगा पे x ही है, तो x का square plus 2 into, यह x है और यह y है, तो x की जगा पे x, y की जगा पे 6, प्लस y कितना है y6 है तो y की जगह पे 6 और उसका square y square यानि 6 square आगे बढ़ते हैं x square as it is plus 2 into 6 कितना होता है 12 और into x 12x plus 6 का square यानि 36 आप इसको further solve नहीं कर सकते हैं तो यह आपका answer है ठीक है अब पिछली वीडियो में हमने सीखा है splitting the middle terms अगर आप इस 12x को फिर से split करोगे तो यही बनके निकल के आएगा x plus y x plus y यही आएगा तो या इसको ऐसे solve किया है हमने identity के थूँ अगर आप इसको अलग तरह से solve करते हैं यानि without identity solve करते हैं तो अभी देखो क्या answer आता है x plus y का whole square है किसी भी number का whole square यानि उसको दो बर multiply किया जा रहा है तो x plus y और x plus y मैं ऐसे y की जगह क्या है x plus 6 का whole square है तो x plus 6 and x plus 6 यह लिख सकते हूं अब देखो इसको कैसे solve करते हैं यह जो x है यह पूरी term के साथ multiply होगा फिर यह जो 6 है वो भी पूरी term के साथ multiply होगा ठीक है तो x को पूरी term के साथ multiply करते है x into x, x square होता है x into 6, 6 x होता है फिर 6 into x फिर से 6x 6 into 6 36 होता है ठीक है फिर x square 6 plus 6 12 और x like terms को हमने add कर दिया है plus 36 देखो यह जो answer है और यह जो formula से answer आया है दोनों same ही तो है तो identity use करके आपका question जल्दी हो जाएगा इसलिए formula develop हुए है ऐसे भी कर सकते हो अगली identity देखते है next identity है x minus y और उसका whole square तो यहाँ पे पहले plus था अभी minus हो गया है minus के identity में क्या change आएगा जहाँ पे x y है 2xy वो negative हो जाएगा ठीक है y square देखो square वाली चीज negative नहीं होगी क्योंकि square कभी भी किसी भी negative number का square करते हो जिसके minus 2 उसका square करोगे तो minus 2 into minus 2 minus minus cancel हो जाएगा answer तो positive 4 आता है तो जो भी square में है minus देखो यहाँ पे y negative है तो y का square है लेकिन positive है क्यों क्योंकि वो negative negative cancel हो के positive हो गया है लेकिन यहाँ पे एक negative है और एक positive है तो negative sign यहाँ पे rule करेगा यहाँ पर आएगा तो ऐसे करके याद रखना या वैसे भी याद रखना minus 2xy में सिर्फ negative आएगा बाकी सब positive तो इसको एक example देखते हैं let's say 2x minus 3 का square करना आपको तो यह आपका पूरा x हो गया और यह आपका y है तो अब देखो कैसे करना है solve 2x का square सबसे पहले करेंगे क्योंकि x square है identity के हिसाब से तो 2x square minus 2 into xy तो x है आपका 2x, y है आपका 3 plus y square तो यहाँ पे 3 का square आगे बठते हैं 2x का whole square क्या होगा? 2, 2 is a 4, x का square x square तो 4x square minus यहाँ पे 2 into 2, 4, 4, 3 is a 12 12x plus 3 का square होता है 3, 3 is a 9 तो यह आपका answer है next identity देखते है next third identity है आपकी x square minus y square होता है x plus y bracket में और फिर x minus y यानि x plus y, x minus y दोनों आपस में multiply हो रहे है यह equals to होता है किसके x square minus y square के अब x और y की जगे कुछ values रखते हैं for example मैंने ले लिया let's say question दिया आपको 9a square minus 25b square इसका value निकालना है ठीक है अब कैसे solve करोगे देखो 9a square, 9a square को कैसे लिख सकते हो? 9 जो है वो 3 का square होता है तो 3 और a का square को मैं a और उस पूरे का square लिख सकते हूं तो basically 9a square को मैं 3a का whole square लिख सकते हूं उसको solve करेंगे तो 9a square ही तो आएगा ठीक है? ऐसे ही minus, यह वाला minus 25b square, 25 किसका square है? 5 का तो मैं आ लिखूंगी 5 और b square यानि b इसका whole square 5b का whole square हो गया, 25b square तो मैंने कुछ नहीं किया, बस 9a square की जगा 3a का whole square लिख दिया, minus 25b square की जगा 5b का whole square लिख दिया अब यह देखो, यह क्या बन गया है? x square minus y square, मेरी यही तो identity है यह हो गया आपका x, और यह हो गया आपका y ठीक है? आप देखो कैसे करना है? आपको पता x square minus y square क्या identity है? x plus y, x minus y तो क्या करोगे? x है आपका 3a minus, यह x है, minus y यानि 5b और एक बार x plus y यानि 3a plus 5b बस यह answer है तो आपको बस यह लिखना है, using this identity यह identity mention करनी है और आप डारेक्टेस से solve कर सकते हो नहीं समझ आया अगर पहली बार कर रहे हो यह identities तो फिर से एक बार देखो थोड़ा सा slow करके देखो वीडियो को तो अच्छे समझ आएगा, साथ साथ प्रैक्टिस करो अगला identity देखते है fourth identity है आपकी x plus a, x plus b यानि यहाँ पे x यह जो first first term है ना दोनों bracket में यह same होगी और a और b यानि यहाँ पे कोई और different different terms होँगी और वो दोनों brackets आपस में multiplication में होँगे तो आप क्या करोगे x square plus a plus b x plus a b यानि a plus b यह दोनों सम और उसके साथ x को multiply करना है plus a b यह शुरू-शुरू में अगर पहली पर पढ़ रहा है तो मुश्किल लग सकता है लेकिन यह बहुत easy है जब practice में आ जाओगे तो यह सबसे जादा मज़िदार और असान लगेंगे तो देखते हैं कैसे करना है एक question imagine करते हैं कि यहाँ पे x plus 2 है और x plus 3 है इसको solve करना है आपको ठीक है x यानि कि यह देखो यह दोनों term same रहेंगी यह दोनों change होती है अब दोनों brackets आपस में multiply हो रहे होंगे तो कैसे solve करोगे आपको पता है यह identity होती है यह याद रत नहीं है आपको ठीक है x plus a यह a है x plus b यह b है ठीक है a is 2 b is 3 अब इसकी जगा पे जो identity इसकी जगा पे values रखो यह x square तो x square आ जाएगा क्योंकि x तो x ही है ठीक है plus a plus b तो a क्या है 2 और b क्या है 3 तो a plus b उसके साथ multiply हो रहा है x plus a into b यह a और b के बीच में कोई sign नहीं होता है या नि multiply हो रहे हैं दोनों तो a और b multiply होगा यानि कि 2 into 3 2 multiplied by 3 तो क्या आएगा आपका answer x square plus 2 और 3 होता है 5 x यह देखो x के साथ multiply हो रहा है plus 2 3 is a 6 बस ही आपका answer है इतना easy है ठीक है एक और देखो अब मैं थोड़ा sign change कर देती हूँ यह identity के questions करते हैं यह से ही है x minus 3 और x plus 2 एक में minus है और एक में plus है तो क्या करोगे अभी भी यही करना है कुछ नहीं यह आपका x है ठीक है और यह minus 3 आपका a है और 2 आपका b है ठीक है तो वही identity लगाएंगे x square as it is रहेगा प्लस यह है a plus b तो a क्या है minus 3 plus b क्या है 2 उस bracket के भार x multiply होगा plus a क्या है आपका minus 3 और b क्या है आपका 2 ठीक है आपको बस ध्यान से signs का ध्यान रखते हुए आपको values put करनी है अपने formula में ठीक है फिर x square यहाँ पर आजागा x square plus minus 3 plus 2 minus plus होता है minus integers के basic concept है यह plus minus minus होता है यह दोनों minus होंगे 1 आएगा negative sign बड़े वाले के पास है तो बड़े वाले की चलेगी और negative sign आएगा और यह x plus यह दोनों multiply करोगे आएगा minus 6 ठीक है तो आगे x square as it is plus minus होता है minus x 1 x को x भी लिख सकते है और plus minus minus 6 तो यह आपका answer है इसको आप further आगे solve नहीं कर सकते अब एक और देखलो मान लेते हैं x के साथ दोनों के साथ minus है चलो x minus 2 and x minus 3 इसको कैसे solve करोगे ठीक है तो फिर से formula क्या होता है formula मैं यह लिख रही हूँ x square plus a plus b x plus a b यह formula होता है ठीक है तो अब आपको पता है यह रहा a और यह रहा b तो x square as it is plus a और b क्या है minus 3 plus minus 2 यह x देखो मैंने brackets इसके लगा है जिससे आपको clearly पता चले minus 3 यह रहा a यह है b और उन दोनों के बीच में summation कसा आएंगे plus कसा आएंगे और बाहर x है ठीक है plus a minus b क्या है यह a into b क्या है minus 3 into minus 2 ठीक है आगे बढ़ते है x square जितना step wise करोगे जितना अभी अगर पहली बार कर रहे हो या practice ही कर रहे हो तो गलतियां जरूर होँगी तो शुरू शुरू में जब practice कर रहे हो तो सारे steps लिखो एक-एक step लिख लिख के करो तो सब clear होगा तब आप जल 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 दी कर पाऊगे plus अब देखो यह bracket कैसे खोलते है integers का basic rule minus 3 यह हो जाएगा minus 3 plus minus minus 2 और यह बाहर X प्लस यह हो जाएगा minus 6 आगे बढ़ते है X2 प्लस minus minus हो jayएगा यह plus है और bracket के अंदर यह plus sorry minus minus would be plus 3 और 2 हो जाएगा 5 और sin आएगा minus का यह X plus minus 6 आगे बढ़ते है X2 यह हो जाएगा minus 5 X plus minus minus होता है minus 6 तो minus 5 X minus 6 हुई है यह minus 3 और minus 2 multiply हो रहे थे तो यह दोनों minus minus sign multiplication में cancel हो जाते हैं तो यह positive 6 आएगा ठीक है बस यह द्यान रखना है next identity देखते हैं इसमें है x plus y plus z का square तो यहां पे 2 की जगा 3 terms है z भी आ गया है और उस पूरे का square हो रहा है तो कैसे solve करोगे x square plus y square plus z square plus 2x into y plus 2y into z plus 2z into x एक बर xy एक बर yz एक बर z x multiply करना है 2 के साथ और plus करते जाना है तो इसको इससे related question ले लेते हैं मान लेते हैं हमारे पास है a plus 2b plus 3c तो कैसे solve करोगे देखो a आपका हो जाएगा x 2b हो जाएगा आपका पूरा y यह 3c हो जाएगा z ठीक है x plus y plus z का ही तो square है तो यह identity यूज़ करते हैं तो x square सबसे पहले यानि a square plus y square यानि 2b y है आपका उसका square plus 3c z है आपका उसका square plus अच्छा writing भी अच्छी रखना क्योंकि writing अच्छी नहीं होगी तो आपको एक question समझ नहीं आने वाले आप जिसे कुछ लोग बड़ा बड़ा लिखते हैं तो question इतना complicated लगेगा आपको कि इतना लंबा हो गया और आधा तो समझ में वहीं नहीं आएगा तो writing थोड़ा अच्छा लिखना brackets और squares clearly बनाना तो question में करने भी मज़ा आएगा आगे देखते हैं यह x square y square z square तीनों लिख दिया plus 2 यहाँ पे 2 x क्या है आपका a है तो यह a into y क्या है आपका 2b है ठीक है तो x 2xy plus 2 into yz तो y कितना है 2b है और यह है 3c z क्या है 3c plus 2 फिर आगया 2zx तो z कितना है 3c और x कितना है a तीक है अब आगे देखते है a square as it is इसको solve नहीं कर सकते 2b square तो यह जाएगा 4b square ठीक है bracket खोला है मैंने plus 3c square 3 3 जा होता है 9c square ठीक है plus 2a2b तो 2 2z होता है 4 और ab plus 2 2z 4 4 3z 12 12bc plus यह b और यह c ठीक है और इसमें क्या आएगा 2 into 3 constants को multiply करो 6ca 6ca अब ध्यान से देखो इसको हम further solve नहीं कर सकते है तो यह आपका answer है क्योंकि कोई भी like term नहीं है अगर by chance like terms आती है तो उसको plus minus करते है जो भी करना होता है अभी like term नहीं है तो यहीं पर खतम हो जाएगा this is your answer next identity देखते है इसमें क्या है x plus y का cube है cube मतला power में 3 है square के जगा 3 आ जाएगा तो क्या करोगे x cube plus y cube plus 3xy x plus y फिर bracket में यानि 3xy इस पूरे की साथ multiply हो रहा है इस identity को कुछ लोग ऐसे भी लिखते हैं कुछ नहीं है यह इसी bracket को open किया गया है यानि 3xy को x से multiply करोगे 3x square y हो जाएगा फिर 3xy को y से multiply करोगे 3xy square हो जाएगा ठीक है इसको अब एक question से समझते है question ले ले लेते है 2x plus 3y और उसका square उसका cube ठीक है तो 2x plus 3y का cube अब इसको solve करते हैं देखो यह identity है या तो यह ले लो यह ले लो same answer आएगा तो 2x यह रहा x यह x है पूरा और यह पूरा y है ठीक है तो x cube करना है सबसे पहले x cube क्या होगा 2x का cube plus फिर y cube करना है तो 3y का cube plus फिर करना है 3x into y तो 3 2x into 3y ठीक है और फिर bracket में x कितना है 2x plus y कितना है 3y ठीक है मैंने सब values put की है अब solve करते है तो 2x cube 2x cube का मतलब है 2x 3 बार multiply हो रहा है तो 2x into 2x into 2x 2 to the 4 4 to the 8 2 3 बार multiply होता है 8 आता है x 3 बार multiply होगा तो x cube आएगा plus 3 3 बार multiply होता है cube roots और square roots प्लीज याद कर ले न at least आपको 12, 13, 15, 17, 16 जो भी है 20 तक minimum याद होने चाहिए square roots तो 20 cube root आपका 12, 13 से भी काम चल जाएगा तो वो याद होने चाहिए जल्दी कर पाऊगे questions तो 3 का cube होता है आपका 27y cube प्लस अब यहाँ पर देखो 3 into 2, 3 to the 6, 6 to the 18, x और y, xy ठीक है और यह bracket में है 2x plus 3y अगले step में 8x cube प्लस 27y cube प्लस अब यह 18xy को bracket के साथ multiply करना है तो 18xy को 2x से multiply कर हो जाएगा 18 2s कितना होता है 36 तो 36 x square y प्लस 18 3s कितना होता है 54 यह xy और y इधर भी है तो xy square अब हम आगे इसको solve नहीं कर सकते है तो यह आपका answer है अब 7th वाली identity देखते हैं इसमें कुछ नहीं है पिशली वाली identity जैसा है सिर्फ minus का sign है y के साथ तो द्यान से देखो पहले आपका जहां जहां पे एक y है वहां माइनस sign है तो देखो y cube है तो minus का sign आएगा इसी तरह यहां एक y है minus आएगा यहां पे भी इधर एक y है minus आएगा तो odd numbers of y होंगे तो minus लगाना है इसे याद रखना इसके अलाबा यहां पे देखो यहां पे cube है y का तो minus आया है side और यहां देखो एक ही y है y की power में 1 है तो minus आएगा लेकिन यहां पे y square है तो minus का sign जो पॉजिटिव हो जाएगा तो यहां पे plus का sign आता है formula में signs क्या आएंगे उसको याद रखने का यही तरीक है जहां पे जहां पे यह y minus में है तो y जहां जहां पे negative जहां जहां पे odd power के साथ है वहां पे minus आएगा जहां पे y even power के साथ है वहां पे positive आएगा तो इसमें भी आप same वही करके देख लो जैसे 2x minus 3y का square क्या cube करके द खुद करना हम next identity देखते हैं अब देखते हैं यह है x cube minus y cube equals to x minus y x square plus y square plus xy यह पूरा bracket में है या इसको इस तरह से भी लिखते है ठीक है तो कैसे solve करना है question लेके देखते है let's say question है हमारा 2x का cube minus 3y का cube इसको solve करना है ठीक है यह x cube minus y cube तो कैसे solve करोगे देखो यह आपको identity पता है गिवाली तो x minus y तो सबसे पहले 2x minus y का मतलब minus 3y उसके बाद x square यानिकि 2x का square plus y square यानि 3y का square plus xy यानि 2x into 3y यह आपका bracket close right समझ मैं है मैंने कुछ नहीं किया सिर्फ values put किये y जहां जहां था वहां पर y की value जहां x था वहां x की value आगे देखते हैं कैसे करना है 2x minus 3y as it is लिख दो 2x minus 3y उसके पहले bracket open करते हैं यह वाला तो 2x का square यानिकि 4x square plus 3y square यानिकि 9y square plus 2 into 3 is 6xy ठीक है उसके बाद क्या करेंगे आप इसमें कोई like term मुझे नहीं दिख रही है तो यह answer है आपका तो this is your answer इसको इस identity से भी कोशिश कर सकते हो करने का यही same answer आएगा अगली identity देखते है जो 9th identity है वो आपकी same यही है बस positive sign के साथ है तो positive sign में identity change रहेगी मैं आपको लिख के बता देती हूं x cube plus y cube है वो x cube plus y cube क्या होता है x plus y x square minus x y plus y square ठीक है यह आपकी identity है इसको याद कोई भी आप values लेकर solve कर कर देख सकते हो तो चलते हैं third identity पे सारी third नहीं 10th identity पे 10th identity क्या है x cube plus y cube plus z cube minus 3xyz इसको आप कैसे लिखोगे अगर ऐसा कुछ भी expression frame करके दिया हो तो आप उसको ऐसे solve पर होगे ठीक है आपको बस याद रखना है x plus y plus z और उसकी फिर bracket में x square plus y square plus z square minus xy minus yz minus zx तो इसको solve करने के लिए question लेते हैं कि मान लेते हैं आपको दिया 27x cube plus y cube plus z cube minus 9xyz इस तरह से आपको एक question दिया है इसको solve करना है तो आप देखो ध्यान से यह 27x cube है इसको मैं लिख सकते हूं 3x का whole cube ठीक है 3 into 3 into 3 27 होता है और x cube को मैंने x की power और cube लिख दिया plus y cube का मतलब y का cube plus z cube का मतलब z का cube अब यह minus यहाँ पर है 9 दिया हूँ है तो 3 को अलग करो 3 को मैंने अलग किया तो कितना बचेगा 3xyz तो 3x sorry x कितना है 3x y कितना है y और z कितना है z देखो ध्यान से देखना 3 into 3 9 होता है तो मैंने 3 को तो अलग कर दिया क्योंकि मुझे यह formula बनाना था minus 3 minus 3 बहार आ गया बीच में क्या बचा 3x यह x है जो 3x y यह जो y है और यह वाला z z तो आपका formula same वही बन गया यह उगया आपका x square y square z square minus 3xyz ठीक है तो यह same formula दिया हूँ है आपको क्या करना है values पूट करना है क्यों आपको x और y और z की value पता चल गई x क्या है 3x है y क्या ह है सिर्फ y z क्या है सिर्फ z ठीक है तो अब इसमें values पूट करते हैं इस वाले equation में तो x y z यानि कि 3x plus y plus z यह x y z और उसके बाद x square यानि 3x square plus y square plus z square plus sorry minus 3x x की जगा पर 3x आएगा y minus yz minus 3 sorry 3x into z यह देखो 3zx है तो 3 यह होगया z और यह x 3x जो है आपका x है आप आगे solve करेंगे 3x plus y plus z यह हो जाएगा आपका 3 3 जा 9 x square plus y square plus z square minus 3xy minus yz minus यह हो जाएगा आपका 3xz चीक है तो इसके आगे हम solve नहीं कर सकते हैं तो this is your answer आपका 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 आपक